मेरा नाम धर्मेंद्र कुमार गुप्ता है, मैं ग्वालियर से बिलोंग करता हूँ। मुझे थायराइड ग्लैंड था यहाँ पर, जिसके लिए मुझे दो साल से मैं परेशान था। मैंने ग्वालियर में भी चेक कराया था, वहाँ भी ent स्पेशलिस्ट को दिखाया था, तो उन्होंने उसको जांच करने के बाद surgery के लिए बोला था। बट जो surgery थी तो वो लोग वहाँ से स्कार्स करने के बाद ही करने वाले थे surgery, तो मैंने वहाँ पर पोस्टपोन कर दी surgery को। मैंने लगा शायद सेकंड ओपिनियन लेना ज़रूरी है। तो आफ्टर टू इयर्स मैं यहाँ पर अपने ब्रदर के पास आया था, तो मेरे ब्रदर ने मुझे सजेस्ट किया कि एक बार Mayom hospital चलते हैं, Dr. Manish Prakash जी हैं, वो बहुत अच्छे सर्जन हैं और कई ऑपरेशन कर चुके हैं उनके फ्रेंड्स वगैरह के। तो सजेस्ट करने के बाद हम लोग दोनों लोग आए थे यहाँ पर। I think शायद नाइन्थ जुलाई को हम लोग यहाँ पर आए थे। नाइन्थ जुलाई को मैंने मनीष सर से मीटिंग की। फर्स्ट मीटिंग में जब मैं उनसे मिला तो मैंने सारी प्रॉब्लम्स उनको एक्सप्लेन किया और जो मेरी ओल्डर रिपोर्ट्स थी उनको भी मैंने दिखाया। तो on behalf of older reports he suggest the surgery, but he want to confirm that कि he first result all the tested like F N S C और सी टी स्कैन्स और M R I, whatever we required they have do. Then after ten ten twelve days, after ten twelve days मैं फिर से यहाँ पर आया हॉस्पिटल में। बेसिकली surgery के लिए ही आया था मैं। तो surgery के पहले मैं जब यहाँ पर आया तो मनीष सर से फिर मेरी फिर से मीटिंग हुई थी। तो उन्होंने फिर वो टेस्ट किए कुछ टेस्ट में पहले उन्होंने फर्स्ट प्रायोरिटी रखी जो रिक्वायर्ड टेस्ट हो उनको ही किया जाए। और मेरा एक्चुअली मेडिकल का मेडिकल इंश्योरेंस भी है, तो उसके थ्रू मुझे एडमिट होना था। तो एक वो ही प्रॉब्लम था कि किस हॉस्पिटल को हम लोग चूज करें, कि क्योंकि मुझे कैशलेस कराना था। तो इसमें सबसे पहले मेरा ब्रदर आया था बिफोर माई हॉस्पिटलाइजेशन। तो ही is required anything, जो भी उसको पूछना था वो उसने पूछा यहाँ पे कि क्या क्या चीज़ की फैसिलिटीज़ है और कैसे हमको कैश करना है या नहीं करना है और कौन कौन सी फैसिलिटी मिलेगी और कितना क्या चार्जेस लगेगा। तो all about know about the T P A, whatever T P A here और जो भी है उसकी डिटेल्स लेने के बाद हम लोगों ने सजेस्ट किया कि ऑपरेशन यहीं पर कराएंगे। यहाँ पर आने के बाद फिर उन्होंने जो टेस्ट किए, एफ एन एस सी किया मेरा, एक्सरे भी किए और अल्ट्रासाउंड किया। तो I think Saurabh Prakash ji ने मेरा एफ एन एस सी किया था और आ, एक अल्ट्रासाउंड भी किया था। उसमें कुछ लिक्विड निकला था जिसको उन्होंने लेबोरेटरी में भेजा हुआ है टेस्टिंग के लिए, उसकी अभी रिपोर्ट नहीं आई हुई है। उसके बाद सैटरडे को उन्होंने मेरी surgery की थी। surgery में पहले मैं थोड़ा सा घबरा रहा था, बट आफ्टर that उन्होंने एनेस्थीसिया दे दिया, मुझे कुछ भी याद नहीं है क्या हुआ कैसे हुआ। बट surgery के बाद मुझे जब होश आया तो मैं एकदम नॉर्मल था, मुझे कोई दिक्कत नहीं थी। बट एनेस्थीसिया का थोड़ा सा बेहोशीपन था। उसके बाद जब मुझे यहाँ पर लाया गया तो मतलब ठीक था, बट बोलने में थोड़ी सी परेशानी हो रही थी। तो डॉक्टर सरदार जी थे, मुझे नाम याद नहीं है, सरदार जी ने भी थोड़ा सा समझाया कि ऐसा नहीं, एक दो दिन की बात है, आप थोड़ा सा रिकवर हो जाएंगे।
तो उसके बाद फिर एक दो दिन लगे मुझे रिकवर होने में। तो अभी रिकवर होने के बाद जब मेरा डिस्चार्ज था तो डिस्चार्ज के बाद मैं मनीष सर से मिला था। तो मनीष सर ने फिर वहाँ पे मुझे देखा और बताया कि भाई आपका जो ऑपरेशन है बहुत अच्छा हुआ और एंडोस्कोपी के थ्रू किया है, कोई आपके गले पर चीरा फाड़ी नहीं की गई है, बढ़िया ऑपरेशन हुआ है, अच्छा ऑपरेशन हुआ है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप दो तीन दिन या सात दिन में रिकवरी कर जाएंगे। तो उसके बाद जस्ट मैं आज रिव्यू के लिए आया था, आज भी उन्होंने पूरी तरीके से चेक किया, समझाया, कोई दिक्कत नहीं है, आप बिल्कुल फ्री होकर जाइए, हमारे तरफ से आपका बिल्कुल सही है, कोई भी इशू नहीं है आपको। यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो आप फिर से हमसे मिल सकते हैं। यदि मैं बात पर्सनली Dr. Manish सर की बात करूं तो मेरे लिए एक तरीके से देखा जाए तो मनीष सर बहुत ही नॉलेजेबल, पेशेंस, अंडरस्टैंडेबल, लोगों की परेशानी को समझने वाले कि क्या परेशानी है, मुझे क्या सजेस्ट करना चाहिए और जो पेशेंट है वो क्या मुझसे सुनना चाहता है, क्या मुझे उसे बताना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो वो हाइपर हो जाए और ऑपरेशन ही ना कराए। तो मेरे ख्याल से वो मेरे लिए बहुत सही है और सही सजेशन दिया, सही गाइडेंस दिया, जिसकी वजह से आज मेरा ठीक हो पाया है। आगे फ्यूचर में मुझे लगता है कि सही होगा। Thank you.